देखना होगा, क्योंकि स्टे का ऑर्डर यहाँ तक जानकारी मिलती है तो उसके बाद पता चल पाएगा।
और इस, इस जी इसी के साथ बड़ी खबर भी हम न्यूज़ अठारह के दर्शकों को बता दें कि MCD की ओर से बड़ा बयान इसको लेकर सामने आया है।
शिवानी।
उन्होंने साफ कहा है जब तक आदेश नहीं आता तब तक कार्रवाई लगातार जारी रहेगी। इस वक्त की बड़ी खबर News18 India पर आप देख रहे हैं, जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर पर स्टे लगा दिया है। ऐसे में आगे की कार्रवाई को फिलहाल टाला, लेकिन MCD MCD ने साफ कह दिया है, बयान MCD की ओर से सामने आया है, उसने साफ कहा है कि जब तक आदेश नहीं आ जाता तब तक ये कार्रवाई लगातार जारी रहेगी। आदेश जब तक नहीं आएगा तब तक कार्रवाई जारी रहेगी, ये कहना है MCD का। बड़ा बयान इसको माना जा रहा है, क्योंकि लगातार सुबह से ही यहाँ पर तमाम नगर निगम की टीम मौजूद थी और बुलडोजर के द्वारा कार्रवाई की जा रही थी। तो ऐसे में अवैध अतिक्रमण जो था उसको हटाया जा रहा था, लेकिन बड़ा बयान इस वक्त सामने आ गया है जहाँ पर MCD ने साफ कहा है कि जब तक आदेश नहीं हो जाते तब तक कार्रवाई बंद नहीं की जाएगी। अमित पांडे के पास फिर से चलते हैं। अमित, MCD का बयान भी आप सामने आ गया है, जब तक आदेश नहीं होगा कार्रवाई नहीं रोकी जाएगी, कह दिया गया है।
जी बिल्कुल, और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के आदेश का जो असर है वो देखा जा रहा है। MCD बेशक जो बयान दे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग सर्वमान्य है और उसी का जो असर है, उसी का जो नतीजा है वो यहाँ पर देखा जा सकता है कि बुलडोज़र की गतिविधि थोड़ी थोड़ी देर पहले हमारे सहयोगी दीपक ने कुछ यहाँ पर दिखाई थी, लेकिन अगर हम पूरे तौर पर बात करें तो अभी बुलडोज़र की गतिविधियाँ पूरी तरीके से शांत हैं। सिर्फ और सिर्फ सड़क पर पड़े मलबे को हटाया जा रहा है और जो तमाम जो सुरक्षा बल है, MCD का दस्ता है, वह तैनात है। जो जो नियमित अपनी ड्यूटी कर रहे हैं शिवानी, वह वह संबंधित दस्ते अपनी ड्यूटी कर रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश है वह पूरी तरीके से पालन होता हुआ उसका दिख रहा है।
जी बिल्कुल जी
देखिए ये एरियल तस्वीरें हैं, बहुत अहम तस्वीरें हैं। तीनों चा, चारों बुलडोजर एक साथ दिख रहे हैं और पहले कुछ समय पहले जो पूरी की पूरी हलचल दिख रही थी यहाँ पर, अभी फिलहाल इस आदेश के बाद एक शांत नजर आ रहा है और सारी एजेंसियां, चाहे पुलिस हो, चाहे MCD हो, चाहे अन्य जो एजेंसियां, वह सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन करती हुई दिख रही हैं। जी।
जी अमित, और छह तस्वीरें भी हम फिर से एक बार दर्शकों को दिखाते हैं कि आखिर बुलडोजर की कार्रवाई सुबह दस बजे से जब चल रही थी तो किस तरीके से कार्रवाई आगे बढ़ी। फिलहाल MCD का इसको लेकर बयान भी सामने आ गया है, बड़ा बयान ये माना जा रहा है, जहां पर MCD ने साफ कह दिया है कि जब तक आदेश नहीं आ जाते तब तक कार्रवाई नहीं रोकी जाएगी। तो ऐसे में क्या कुछ होता है, छह तस्वीरें फिलहाल आप देख रहे हैं इस वक्त टीवी स्क्रीन पर, किस तरीके से जो अवैध अतिक्रमण था उसको हटाया जा रहा था, बुलडोजर की कार्रवाई लगातार आगे बढ़ रही थी और सुप्रीम कोर्ट का स्टे इसको लेकर अब आ गया है और यथास्थिति बनाए रखने को कह दिया गया है। लेकिन MCD का बड़ा बयान भी सामने आया, जहां पर MCD ने साफ कहा है कि जब तक आ, कोई आदेश नहीं आ जाता तब तक ये कार्रवाई नहीं रोकी जाएगी। फिलहाल छह तस्वीरों के जरिए आप समझ सकते हैं कि जहांगीरपुरी में इस वक्त क्या स्थितियां हैं, किस तरीके से लगातार पांच तस्वीरें अब आपकी टीवी स्क्रीन पर मौजूद हैं, जहां पर जो, जो बुलडोजर की कार्रवाई थी वो आगे बढ़ रही थी। दस बजे से कार्रवाई शुरू हुई थी और लगभग लगभग तब से अगर बात की जाए तो अब डेढ़ घंटा भी बीत चुका है। इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में भी मामला गया।
इतने दिन से नहीं तोड़ा, पहले तो बोलना चाहिए था। हाँ, पहले पंद्रह साल से ये दुकान है।